हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर दोबारा बात करने वाले हैं DDev Plastik Industry Limited से रिलेटेड। इस शेयर की अगर मैं बात करूं तो इस शेयर को हमने यहाँ पर काफ़ी नीचे के लेवल पे आपको वीडियो बना के दे के आपको बताया था कि इस शेयर में एक तेजी हो सकती है जहां पर एक अच्छा खासा पैसा आपका बन सकता है। यहाँ देखिए, एक महीने पहले भी ये शेयर बनाया बताया था, वहां से भी ये शेयर लगभग लगभग 50-60% भागा है। और 10 महीने पहले, याद रखिए 10 महीने पहले यहाँ पर 44 रुपीस पे इस शेयर पे वीडियो बनाई थी, ठीक है, फ्यूचर मल्टी बैगर मैंने बताया था। और 44 रुपीस से अभी अगर हम देखें तो ये शेयर 226 228 का लेवल को टच करके आया है। और यहाँ पर आप देखोगे 44 रुपीस से लगभग लगभग इसने 400% के रिटर्न आपको देते हुए नजर आए हैं 10 महीने में। 10 महीने में 400% के रिटर्न आपको बनते हुए नजर आए हैं। और आगे क्या भविष्य नजर आता है उसकी बात करने के लिए मैं यहाँ पर आपके पास आया हूँ, तो उससे रिलेटेड बातें करूंगा। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। सीखते रहिए, सीखने के लिए वीडियोस देखिए, बट वीडियोस में बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम यहाँ पर बात नहीं कर पाते, तो आप क्या कर सकते हो, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, और इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से काम करना है, कब शेयर भागते हैं, कब आपको लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, वो सब चीज़ यहाँ पर बताई जाएगी। 17,500 का कोर्स है और याद रखिए एक तारीख से एक कोर्स 20,000 का होने वाला है। और इसके बाद याद रखिए ये कोर्स को करने के बाद 3 मंथ्स की practical learning, online no strategy हम यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से शेयर यहाँ पर 400, 400, 500, 500% भागते हुए नजर आते हैं, वो आपको पता चलेगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। इसके अलावा इन्हीं नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके WhatsApp group में हिस्सा बन सकते हैं। 1200 रुपये पर मंथ आपको देने होंगे। और इसके अलावा अगर किसी को हमारे साथ काम करना है तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करो, बात करो। याद रखिए अच्छा खासा पैसा साथ में मिलकर बनाते हुए नजर आएंगे। तो आगे बढ़ते हैं, DDev Plastik की बात करें तो DDev Plastik की में हम देखें तो DDev Plastik कंपनी करती क्या है, तो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ प्लास्टिक कंपाउंड से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है, जो कि इनके जो प्रोडक्ट्स है यहाँ पर केबल बनाने वाली कंपनीज यूज करती हुई नजर आती है, as well as anti fab बनाने वाली कंपनी यहाँ पर यूज करती हुई नजर आती है, जो फुटवेयर कंपनीज है वो यूज करती हुई नजर आती है, engineering plastic for automobiles, engineer plastic for appliances, यहाँ पर देख लीजिए electric and lighting, plastic and electronic master batch और अदर यहाँ पर अलग अलग कम चीज़ें हैं जो ये कंपनी उन, उन पर्टिकुलर कंपनीज को यहाँ पर डिलीवर करती हुई नजर आती है। अच्छी खासी कंपनी की फैसिलिटीज़ है, ये सब चीज़ है। क्लाइंट की बात करें तो यहाँ देखिए के ई आई, फिनोलेक्स, एंकर, यहाँ पर हैवल, जितनी भी यहाँ पर कंपनी नजर आती है किसकी वायर से रिलेटेड, ये कंपनी इन्हीं से प्रोडक्ट लेती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देखिए packaging, footwear, pipe, automobiles, cables, fitting, electronics, ये इनके क्या है, ये इंडस्ट्री है जिसे कैटर करती हुई नजर आती है, तो अच्छा खासा यहाँ पर इनका रेवेन्यू है। आपने देखा भी है कि वायर के स्टॉक्स, इंजीनियरिंग के स्टॉक्स, पाइप के स्टॉक्स, सारे के सारे stocks already all time high के आसपास चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये कंपनी के लिए एक पॉजिटिव फिगर बना हुआ है। इसके अलावा हम बात करें तो कंपनी यहाँ पर 1940 करोड़ रुपए की कंपनी है, ठीक है, स्मॉल कैप कंपनी है। और जब कंपनी भागती है स्मॉल कैप, तो याद रखिएगा जब तेज भागती है तो अच्छे खासे रिटर्न देती है, जो कि 400% के दे चुकी है। बट जब गिरती है तो उसी तरीके से आपके रिटर्न आपसे छीन भी लेती है। तो इस चीज को भी आपको क्या करना होगा, ध्यान में रखना होगा, और इसी चीज को ध्यान में रख के आपको बाइंग सेलिंग पे ध्यान देना है। पी की बात करें, अठारह का पी है, इंडस्ट्री का पी पच्चीस का है, ना सस्ता है ना महंगा है, और पी के बेस पे कभी काम नहीं करना। आर ओ सी आर ओ यहाँ पर देखिए ठीक ठाक नजर आती है, ग्यारह परसेंट का डेट है, कोई प्लेजिंग नहीं है, दो सौ अट्ठाईस का फिफ्टी टू वीक हाई है, ठीक है। और यहाँ पर हम देखें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न काफी बेहतरीन यहाँ पर नजर आता है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे कंपनी के रिजल्ट, तो कंपनी के हाईएस्ट एवर कंपनी की सेल्स आई, हाईएस्ट एवर यहाँ पर कंपनी का operating profit, margin as well as net profit, सब चीज यहाँ पर अच्छा खासा नजर आता है। और कंपनी के ईयरली बेसिस पे यहाँ पर देखें तो कंपनी का ईयरली बेसिस पे यहाँ पर प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। रिजर्व्स की बात करें, चार सौ पचासी करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, बोरोइंग कम होती हुई नजर आई है, वर्किंग प्रोग्रेस में कोई पैसा नहीं लगा हुआ है, एक करोड़ के आसपास है। इस चीज को याद रखिएगा, कंपनी जो खर्च करती है वही आगे चल के पैसे कमाती है। यहाँ पर ज्यादा खर्च नहीं किया तो शायद आगे यहाँ पर ग्रोथ रुक सकती है। यहाँ पर बात करें कैश की, तो कंपनी के पास सात करोड़ का कैश पड़ा हुआ है, पॉजिटिव कैश फ्लो भी है कंपनी का। प्रमोटर्स के पास 75% के शेयर है और पब्लिक के पास 25% के शेयर है, और 25 में भी आप देखोगे कुछ लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी यहाँ पर लेके रख रखी है। तो शेयर कैसा नजर आ रहा है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर नजर आता है, बट याद रखिए कहीं ना कहीं जो इसके प्रोडक्ट्स है हमेशा चलने वाले नहीं है, ठीक है। हो सकता है कि यहाँ पर आ, किसी दिन मंदी आ गई तो उस मंदी का ये भी शिकार हो सकता है। तो इसलिए आपको याद रखना है कि कब ये लेना है कब बेचना है। तो इसी से रिलेटेड हम चार्ट को देखेंगे, क्या चार्ट हमें बाइंग बता रहे हैं या सेलिंग बता रहे हैं। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल का नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरह के वीडियो मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ओके। और इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप यहाँ पर हमारे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हैं, हमारे साथ काम कर सकते हो। इन नंबरों को सेव कर लीजिए। DDev Plastik की बात करें तो DDev Plastik ऑलरेडी 400-500% के रिटर्न अगर मैं नीचे से यहाँ पर टोटल यहाँ पर दिखाऊं, ठीक है, जब से शेयर यहाँ पर आया है और इसका लो की बात करूं तो लगभग लगभग 575% के रिटर्न दे चुका है, और वो भी 10 से 11 महीने के अंदर अंदर। तो 10 से 11 महीने में 500-600% के रिटर्न दे चुका है। और उसके बाद भी अगर आप सोच रहे हो कि ये शेयर और रिटर्न देगा तो रिटर्न दे सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। बट यहाँ पर एक गिरावट हो सकती है, ठीक है, और इतने हाई पर चढ़कर यहाँ पर किसी चीज को लेना बेकार है, बट कोई चीज भाग गई है इतनी तो और नहीं भागेगी, ये कहना भी बेकार है। तो यहाँ पर दोनों तरीके के यहाँ पर, यहाँ पर कंसेप्ट आते हैं और उसी चीज को हमें यहाँ पर क्या करना होता है, फॉलो करना होता है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक तेजी के बाद एक बहुत बड़ी कैंडल बनती हुई नजर आई, एक नेगेटिव कैंडल बनती हुई नजर आई, ठीक है। जब इस तरीके की कैंडल बनती है ना तो ये कहीं ना कहीं आपको बताती है कि यहाँ से शायद कुछ लोग हैं जो बड़े-बड़े लोग हैं अपने शेयर को बेच के निकल चुके हैं, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पर अपने शेयर को, माल को निकाल रहे हैं और आप अगर यहाँ पर टॉप पर लोगे तो फिर आप फंस जाओगे, फिर कहोगे हम टॉप पर फंस गए, ठीक है। और जब लेना चाहिए था तब वीडियो बनाई गई थी, तब आपने लिया नहीं, तो उस चीज़ को भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो यहाँ से तेजी भी हो सकती है, गिरावट भी हो सकती है। और जिनके पास है, ठीक है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर 192 के आसपास का स्टॉप लॉस, 190 के आसपास का स्टॉप लॉस लगाओ। चीज़ें हो सकता है यहाँ पर सपोर्ट ले या फिर चीज़ें गिर के यहाँ पर आ, यहाँ पर दोबारा 150 के आसपास आए, फिर एक थोड़ा सा बाउंस बैक दे तो ओके। बट यहाँ पर आपको याद कर, याद रखिएगा जब तक इस पर्टिकुलर लेवल 228 का लेवल क्रॉस ना करे तेजी होने वाली नहीं है। और अगर कोई यहाँ पर भी यहाँ पर प्ले करना चाहता है, सबसे पहले तो देखिए मार्केट में प्रेशर बना पड़ा है और मार्केट में प्रेशर बना पड़ा है तो ऐसे शेयर यहाँ पर कब धोखा दे जाए, ओके, और 10-10 20-20% का लोअर सर्किट लगाए और आपका शेयर नीचे आ जाए वो भी नहीं पता। तो इसलिए याद रखिएगा कि अगर आप ले रहे हो तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस साथ में कैरी करिएगा हमेशा, अदरवाइज यहाँ पर आप ट्रैप हो जाओगे और अगर ट्रैप हो गए तो फिर आपका मालिक भगवान ही होगा और कोई नहीं होगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट इसी तरीके से चलती है चीजें। हो सकता है दोबारा बाउंस बैक दे, थोड़ा टाइम बाद दे, ओके। और कंपनी के अगले क्वार्टर के रिजल्ट कैसे आएंगे नोबडी नोज। अगर कंपनी के रिजल्ट थोड़े से भी बेकार आ जाते हैं तो शेयर में एक ऐसी गिरावट आती हुई दिखाई देगी, ठीक है, जो इस शेयर को जितना भगाया गया है 500%, उसी तरीके से यहाँ पर 500 तो नहीं कहूँगा, बट हाँ इस शेयर में लगभग लगभग आधे रिटर्न तो आपसे निकाल लिए जाएंगे। आधे रिटर्न की जब मैं बात कर रहा हूँ तो शायद ये शेयर डेढ़ सौ रुपये पे आ जाए और शायद ये शेयर आपको दोबारा सौ रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ जाए। क्या ये बिल्कुल ही दोबारा आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा? तो अगर कंपनी ने दो चार रिजल्ट बेकार दिखा दिए कंटिन्यूसली बेसिस पे तो यहाँ पर ये शेयर दोबारा चौंतीस पैंतीस रुपये के आसपास, पचहत्तर रुपये के आसपास आ जाए तो ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर कॉशियस अपनाना है, कॉशियस वे अपनाना है। तो हमेशा ऊपर ऊपर चढ़ के चीज़ें लेते हो तो हमेशा स्टॉप लॉस को फॉलो करना है ताकि एक छोटे से लॉस में निकल जाए, बट इतना आ, क्योंकि प्रॉफिट भी यहीं पर ही बन सकता है, बट लॉस में निकल जाओगे छोटे से तो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाओगे इतने बड़े लॉस से बचने के लिए। तो इसलिए हमेशा यहाँ पर बड़े यहाँ पर एक मुझे थोड़ी सी गिरावट नजर आती है, ठीक है। जो ये कैंडल बनी है ये नेगेटिव कैंडल है जो कि यहाँ पर बताती है कि यहाँ पर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर केवल कुछ बड़े लोग हैं दोबारा पुश कर रहे हैं इसे ऊपर जाने की और फिर दोबारा निकलते हुए नजर आ सकते हैं। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो और सीखने के लिए इन नंबरों को यहाँ पर नोट करो। और ये वीडियोस केवल इंटरटेनमेंट पर्पज से है, कोई भी यहाँ पर लेने देने से रिलेटेड मेरे पास कोई स्टॉक्स नहीं है इसका, तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। So thank you so much, God bless.